नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, हमारे Mirage 2000 फाइटर जेट की अगर बात करें तो ये दो बार अपनी क्षमता का प्रदर्शन कर चुके हैं। पहले 1999 में कारगिल वार के दौरान और उसके बाद 2019 में जब इन्होंने बालाकोट के अंदर जाके एयर स्ट्राइक की। तो ऐसे में दोस्तों, अब ये माना जा रहा है कि राफेल फाइटर जेट Mirage 2000 के साथ में पार्टनरशिप करेंगे, यानी इनके साथ में ये Deploy भी किए जा सकते हैं और Mission के अंदर भी जा सकते हैं। और सुखोई 30 एमकेआई के साथ जाने की संभावना राफेल की बहुत ही कम है। आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इंडिया के पास जो Mirage 2000 फाइटर जेट है, ये सबसे ज्यादा बैटल प्रूवन जेट है पूरी दुनिया के अंदर। हालाँकि दोस्तों, हमारे पास उससे भी ज्यादा advanced Russian origin Sukhoi 30 MKI fighter jet भी है, लेकिन फिर भी Mirage 2000 फाइटर जेट अपनी पिन पॉइंट एक्यूरेसी के लिए जाने जाते हैं अगर किसी भी टारगेट को हिट करना हो। और दोस्तों, जहां तक Mirage 2000 की डील की बात है तो ये हमने तब की थी जब पाकिस्तान ने अमेरिकन F-16 fighter jet खरीदे थे। शुरू में हमने दोस्तों 36 सिंगल सीटर Mirage 2000 खरीदे थे और चार ट्विन सीटर Mirage 2000 खरीदे थे। ये 1982 के अंदर डील हुई थी। और जब दोस्तों कारगिल के अंदर 1999 में हमने इसको देखा तो उसके बाद हमने देखा कि ये पूरी तरह से गेम चेंजर है और इसीलिए ऐसे और भी फाइटर जेट खरीदने चाहिए। तो फिर 10 ऐसे और फाइटर जेट खरीदे गए और हमारे पास टोटल 50 ऐसे फाइटर जेट हो गए। और उसके बाद दोस्तों हमने इनका अपग्रेडेशन भी किया और उसके बाद ये 2040 के अंदर रिटायर होने वाले हैं। तो ऐसे में ये अभी इंडियन एयरफोर्स के अंदर सबसे ज्यादा लंबे समय तक काम आने वाले फाइटर जेट कहलाए जाएंगे। और दोस्तों, जहां तक बात है सुखोई 30 एमकेआई की, तो ये भी बहुत ज्यादा एडवांस फाइटर जेट है और इसे सुखोई डिजाइन ब्यूरो ने बनाया है और साथ ही इसके अंदर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की पार्टनरशिप भी रही है। और इनका पहला ऑर्डर 1996 में दिया गया सुखोई को और उसके बाद में दोस्तों एचएएल ने डील साइन की ताकि वह इसका लाइसेंस प्रोडक्शन इंडिया के अंदर भी कर सके। अब दोस्तों, अगर हम बात करें कि राफेल और Mirage क्यों बेटर ऑप्शन है, तो उसका कारण ये है कि इंडिया ने पाकिस्तान के अंदर जब अटैक करना था तो Mirage 2000 को ही चुना। इसका कारण ये था कि सुखोई 30 एमकेआई के अंदर लार्ज रडार क्रॉस सेक्शन है, जिसका मतलब ये है कि उसे एनिमी इजीली डिटेक्ट कर सकती है। और दूसरा इसका कारण ये था कि इसराइली वेपन सिस्टम का लगा होना, क्योंकि दोस्तों जो स्पाइस 2000 बॉम्ब हमने इस्तेमाल किए, जो इसराइली बॉम्ब थे, ये एक लेजर गाइडेड सिस्टम है और ये जीपीएस की मदद से एक तरह से मिसाइल की तरह ही बन जाते हैं, क्योंकि ये अपने टारगेट को बहुत ही एक्यूरेसी के साथ लंबी दूरी से भी हिट कर सकते हैं। और इन बॉम्ब्स को केवल Mirage 2000 के साथ ही फिट किया जा सकता था।
अभी फ्रेंच एयरफोर्स भी अपने सारे Mirage फाइटर जेट को राफेल के साथ रिप्लेस कर चुकी है और इंडिया ने भी 36 राफेल फाइटर जेट का ऑर्डर दे रखा है, जिसमें से पांच हमें मिल भी चुके हैं। और उसके बाद इंडिया ने इन फाइटर जेट को लद्दाख भी ले जाके देखा है, वहां के लिए भी सोर्टी ले चुका है। और इस एयरक्राफ्ट की अगर बात करें तो इसकी फ्लाइंग परफॉर्मेंस और इसके वेपन सिस्टम बहुत ही अच्छे हैं। साथ ही इसके रडार, सेंसर्स और इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर कैपेबिलिटी की बात करें तो ये बेस्ट इन द वर्ल्ड है। और इस फाइटर जेट के आने के बाद अब इंडियन एयरफोर्स पहले से ज्यादा पावरफुल हो चुकी है और किसी भी खतरे से निपटने के लिए बिल्कुल तैयार है। और इंडिया ने इस रीजन के अंदर Sukhoi 30 M K I, Jaguar, Mirage 2000 fighter jet लगा रखे हैं, लेकिन फिर भी दोस्तों राफेल को भी अब इस रीजन के अंदर टेस्ट कर लिया गया है और किसी भी सूरत में अगर युद्ध होता है तो ऐसे में Mirage 2000 और Rafale fighter jet main role निभाएंगे, स्पेशली एनिमी को न्यूट्रलाइज करने के लिए और एयर डोमिनेंस रोल को निभाने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।